Hello and as well and welcome back to my channel, I'm Hureem Shah आज की जो हमारी वीडियो है वो है एक रिव्यू वीडियो आज की जो मैं रिव्यू शेर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ वो है ओले की ये वाली क्रीम जो के है एज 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 एज़ करीम विज एस्पी आफ 15 Anti-aging cream जो है वो हमारी skin को tight करती है एंड जो है हमारी skin पे जो wrinkles वो खारा होते हैं उसको भी reduce करती है So, ओले की जो cream है इसके उपर इनोंने claim किया हुआ है कि इसके जो है 7 benefits है और आज जो है इसकी packaging बहुत अच्छी है मुझे इसकी packaging अच्छी लेगी है यह जो है एक cardboard की packaging में आता है एंड उसकी हिलावा अंदर जो इसकी bottle है वो एक plastic की bottle है जो के एक अच्छी सी मुझे लेगी है एंड जो सबसे खास बात वो है वो यह है कि यह pump में आती है means more hygienic है and जो है इसको use करने में भी असानी होती है means हम लोग इसको pump से easily जितनी हम product चाते है हम इसली निकाल सकते है यह देखें यह इसकी consistency है काफी अच्छी consistency में आता है जिस तरह normal एक moisturizer cream होता है उस तरह एक और बात जो है मुझे इसकी यह भी अच्छी रखे कि इसमें SPF 15 है means यह जो है sun production भी इसमें है और जो है इसके जो back side पर mention किया हुए इसके ingredients mention किया हुए how to use यह लिखा हुआ है and यह लिखा हुआ है कि हम इसको खोलने के कितने अरसे के बाद हम इसको use कर सकते हैं मैंने जो है इस cream को यहाँ पर blend कर लिए तो यह blend होने के बाद कुछ इस तरह से हमारी skin पर नजर आती है तो यहाँ पर मैं आप लोग के साथ एक बहुत important बात जो है वो share करूँगी वो यह है कि यह वाली जो करीम है यह oily skin वालों के लिए नहीं है जबकि इसके उपर लिखा हुआ है यह all skin type के लिए है पर ऐसा बिल्कुल नहीं है यह all skin type के लिए बिल्कुल नहीं है यह dry skin वालों के लिए best है हाँ oily skin वालों इसको winters में use कर सकते है winters में maybe उनको यह suit करे because मेरी oily skin है means combination skin है तो जो है मैंने इसको use किया है और यह मैंने इसको make-up से पहले as a moisturizer उसकिया तो मुझे एक काफी thick सी एक चीज़ लगया कि ऐसा लग रहा था कि मेरे face पे कुछ thick सा कुछ ही लगा हुआ है और इसके इलावा इसनी मुझे अच्छी तरभिया नहीं सही से mosturize रखा है hydrate रखा है best dry skin वालों के लिए and winters में एक best moisturizer है इसकी खुश्बू भी बहुत अच्छी है and हम इसको make-up से पहले भी use कर सकते हैं और इसके इलावा अगर हम make-up नहीं करते हैं हम इसको daily basis पे घर भी use कर सकते हैं means जो है इस पे SPF 15 है इसकी एक बात मुझे अच्छी लगी है वो यह है कि यह color cast नहीं करता means हम इसको लगाने के बाद हमारा मूँ जो है गोरा सा नहीं लगता जिस तरह हम कोई भी अपनी normal एक moisturizer cream ले ले लेते हैं अगर हम लोग fair and lovely भी ले ले लेते हैं तो इसकी जो विंटर्स वाली हमारी है वो color cast करती है जब हम उसको लगाते है तो हमारे face पे लगता है कि हमने कुछ लगाया तो इसको प्लाइक करने के बाद ही color cast नहीं करती तो यह जो है अच्छी बात है तो ओवराल जो है यह यह ऐली 7 in 1 anti-aging moisturizer cream जो है यह एक dry skin वालों के लिए best है तो मैं dry skin वालों को यह recommend करूंगी वो लाजमी इसको use करें I hope आप लोगों को मेरा यह review पसंद आया होगा thanks for watching allahafir